आज मैं जिनकी बात करने वाला हूं वो एड वर्ल्ड के डॉन हैं, क्रिएटिविटी के टाइकून हैं। सुना है ना आपने, हमारा बजाज, विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो, mango Frooti, fresh and juicy, बहुत सारे एड्स ऐसी जो हमारी मेमोरी के अंदर ऐड हो जाते हैं। उसी ऐड की आज मैं बात करने वाला हूं। नमस्कार, मैं Vivek Bindra, founder and CEO bada business dot com. Welcome to your favourite show Tycoons of India. वो ब्रिलियंस जिनसे कमाए कई बिलियंस। पिछले कई एपिसोड से मैं आपने इतना प्यार दिया, राकेश झुनझुनवाला हर साल पैसों को डबल किया, ये मेरा पिछला एपिसोड था। उससे पहले गौतम भाई अडानी हर business में एक लाख करोड़ से शुरुआत करते थे अपनी सोच में। अगर इनकी लर्निंग आपसे छूट गई है तो प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट ढूंढो, प्लेलिस्ट, और प्लेलिस्ट में सारे वीडियो देख के करके देखो। आज फोर्टीन्थ एपिसोड है, बात करूंगा उसकी जो अगर शब्द लिख देते हैं ना तो वो स्लोगन बन जाता है। वो जिन्होंने नरेंद्र मोदी को जिताया, अब की बार मोदी सरकार, अब की बार मोदी सरकार, अच्छे दिन आने वाले हैं, अच्छे दिन आने, revolutionary ad maker, big brands के सबसे favourite, world's best marketing guru ever created on the planet earth. इतने अवार्ड इनको मिल चुके हैं। भारत में पद्मश्री द Piyush Pandey की आज बात करूंगा। ये वो व्यक्ति हैं जो जाके कान्स में डबल गोल्ड लायन अवार्ड लेके आ चुके हैं। एकमात्र भारतीय हैं जो जाके triple grand prize the London international award लिया। एकमात्र व्यक्ति हैं जिन्होंने लंदन इंटरनेशनल अवार्ड का लेजेंड अवार्ड भी लिया। ये दो हज़ार चौबीस में रिसेंटली इन्होंने लिया। ये इनकी मैं आज कई स्ट्रैटेजीज दूंगा, ग्यारह स्ट्रैटेजीज एक के बाद एक, आपको समझ में आएगा कि आपके ब्रांड को आपको एडवर्टाइज करना कैसे है। आज का लेसन क्या होने वाला है, आपको अपने ब्रांड के बारे में सोचना, कम्युनिकेशन कैसे करना है बाजार में कि आपका पैसा भी ना लगे और लोग कहें अरे वाह, और उनके दिमाग में छप जाए। तो आज की पहली स्ट्रैटेजी है undercover marketing, marketing in less obvious manner, यानी कि लगे ही नहीं कि मार्केटिंग हुई है। वो अनकन्वेंशनल टैक्टिक का इस्तेमाल करें, यानी कि एड वो जो कभी एड लगे ही नहीं। उन्नीस सौ बयासी से शुरू करते हैं, पीछे जाते हैं जहां से इनकी कहानी शुरू हुई। दुनिया की सबसे बड़ी Advertising कंपनी है ogilvy. ये देश भर में अलग अलग जगह इंटरव्यूज दे रहे थे कि मेरी नौकरी लग जाए, मेरी नौकरी लग जाए, मैं बड़ा इमेजिनेटिव व्यक्ति हूं, मैं बड़ा क्रिएटिव व्यक्ति हूं, किसी क्रिएटिव कंपनी, किसी Advertising कंपनी में नौकरी लग जाए। हर जगह रिजेक्ट करते जा रहे थे, रिजेक्ट करते जा रहे थे। अब ogilvy ट्राई मारने गए, सबने बोला वहां तो तेरी लग ही नहीं सकती, ogilvy सबसे बड़ी कंपनी पूरी दुनिया की। अच्छा, वहां इंटरव्यू में कई कैंडिडेट्स आए, लाइन लगी पड़ी वहां पे, इतने कैंडिडेट्स आए और उसको बोला गया वहां पे इंटरव्यूअर जो बैठा, हम्म, वो कहता है ये लो भैया पेंट का डब्बा है, इसकी एड बना के बताओ, बताओ क्या लिखोगे, क्या बोलोगे इसके बारे में, पेंट को कैसे बेचोगे। अब इंटरव्यूअर वेट करे, सबको सुने, सबकी कहानी सुने। अब जो आए बोले कि ये पेंट वाटर रेजिस्टेंट है, स्टेन रेजिस्टेंट है, बड़ा लॉन्ग लास्टिंग पेंट है, अरे भैया पेंट उतरता ही नहीं है, ये पेंट ऐसा है जिसमें स्मेल ही नहीं आती है, ऐसा पेंट होना चाहिए। इसमें हमारे पास मल्टी कलर ऑप्शन है, जिसको देखो अपने अपने स्टाइल में पेंट की तारीफ करे, बड़ी स्मूथ फिनिशिंग आती है, अरे प्लास्टिक पेंट है, अरे कुछ भी डालो नीचे गिर जाता है। फिर आया Piyush Pandey का नंबर। Piyush Pandey आए, उनकी फिलॉसफी क्या थी कि प्रोडक्ट का फीचर एडवर्टीजमेंट में दिखाना ही नहीं है, वो Advertising का किलर है, बताना ही नहीं है। उनका क्या है, उनका ऐसा है कि मेरे को कुछ ऐसा करना है जिसमें लास्ट में क्लाइमेक्स आए, इन्होंने कहा ऐड ऐसे बनाओ जो जैसे छोटे बच्चे को प्यारा सा इंजेक्शन लगाते हैं ना, बड़ा मीठा सा, कस्टमर को लगे कि प्रोडक्ट उसका सगा है, ऐसा ना लगे कि ऐड में आपने उसको ठगा है। Piyush Pandey अलग सोचते थे। इनकी सोच को आज पकड़ते हैं, इससे आपको बहुत लर्निंग मिलेगी। क्या देख रहे हो, Tycoons Of India देख रहे हो, मैं बहुत डेप्थ में जाता हूँ। पीयूष ने पेंट के बारे में एक शब्द भी नहीं बोला। उन्होंने बात करी घर के बारे में, खूबसूरत दीवारों के बारे में, परिवार के बारे में। अब इंटरव्यूअर कहे तुमने प्रोडक्ट के बारे में बताया नहीं। पीयूष बोले सबसे अच्छा ऐड वो है जो कि ऐड लगे ही नहीं। मैं ऐसा ऐड नहीं बनाता जो ऑडियंस को बोर करे, मैं वो बनाता हूँ जिस पर लोग गौर करें। 28 लोगों के इंटरव्यू में एक ही आदमी सेलेक्ट हुआ, वो थे Piyush Pandey. और यहाँ से उनकी ogilvy की जर्नी शुरू हुई। ogilvy में एंट्री से लेकर आज तक उन्होंने कभी ogilvy छोड़ा नहीं। आज ogilvy के चेयरमैन सबसे अच्छा ऐड वो है जो ऐड ना लगे, उसी भाषा को लेकर के, उसी फिलॉसफी को लेकर ogilvy को आगे चल के एशियन पेंट के लिए उन्होंने यूज़ किया कि हर घर चुपचाप से ये कहता है कि इसके अंदर कौन रहता है।
चुपचाप से ये कहता है कि अंदर इसमें कौन रहता है?
एशियन पेंट्स, क्योंकि हर घर कुछ कहता है।
एशियन पेंट्स, क्योंकि हर घर कुछ कहता है, कुछ कहता है।
वो इतना पॉपुलर हुआ, इतना पॉपुलर हुआ एशियन पेंट्स का ये ऐड। इनकी साइकोलॉजी के ऐड के पीछे कैप्चर करो सेंटिमेंट के ऑडियंस के, कि घर जो है ना वो खाली दीवार नहीं है या रूफ नहीं है। घर जो है एक इमोशन है, एक मेमोरी है, एक एस्पिरेशन है, एक पर्सनल जर्नी है। जो Piyush Pandey वो कन्वे करना चाहते थे कि भाई ये सेंटिमेंट को मैं कन्वे करूं किसी तरह से। सबसे इफेक्टिव मार्केटिंग वो होती है जिसमें जो कॉन्वर्जेशन लगे, एडवर्टीजमेंट ना लगे। अगर वो एडवर्ट स्पून फीड करोगे ना तो खत्म हो जाओगे। स्पून फीड मतलब सीधा सीधा प्रोडक्ट का फीचर बता दो, मेरा प्रोडक्ट ऐसा, मेरा प्रोडक्ट वैसा, game over. That's called your career killer. Spoon feed नहीं करना, सीधा नहीं बताना है सीधा। तो कस्टमर का एस्पिरेशन जो है, कस्टमर का एक एस्पिरेशन होता है, वो होना चाहिए ब्रांड का कम्युनिकेशन। और जो इसका इमेजिनेशन है, उसका जो इमेजिनेशन है कम्युनिकेशन का, वो आता है ऑब्जर्वेशन से। तो ये Piyush Pandey से अगर आप सीखोगे imagination of communication through observation, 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 इन्होंने सारी एड्स फेविकॉल से लेकर के, एशियन पेंट से लेकर के, जितने बड़े ब्रांड आज, जितने Cadbury से लेकर के, इतने ब्रांड्स को उन्होंने चमका दिया आज देश के अंदर। एशियन पेंट्स तो हिट हो गया, पर अब बारी थी फॉर्च्यून रिफाइंड ऑयल की, और फॉर्च्यून का फॉर्च्यून बदलना था। अब पीयूष की फिलॉसफी थी कि ऐड वो जो ऐड ना लगे, पीयूष ने सोचा कि ऐड ऐसी बनाऊंगा, ऐड देख के लोग रो पड़े। जहां बाकी एडिबल ऑयल जितने भी ब्रांड्स थे वो सब फोकस कर रहे थे खाने पे, कुकिंग पे, पूड़ियां तलने पे, सब पे फोकस कर रहे थे। बाकी एडिबल ऑयल अपनी एड के अंदर समोसा जलेबी तलते हुए दिखा रहे थे। इन्होंने अलग ही एड बनाई। इन्होंने दिखाया बीमार पोता बिस्तरे पे लेटा हुआ है और दादी के प्यार का इमोशन दिखाया। वो बीमार है, एक बड़ी स्ट्रिक्ट नर्स है और दादी बड़ी इमोशनल है, डिसिप्लिन्ड नर्स और इमोशनल दादी के बीच का टिफ, और उस खाने को दिखाया, क्योंकि पीयूष मानते हैं हिंदुस्तान में जो खाना है ना उसका प्यार के बराबर इमोशन है।
ये पल्ले पड़ती है।
तो प्यार के इमोशन को कैसे डालूं, देखो कम्युनिकेशन कैसे है, इमेजिनेशन ऑफ कम्युनिकेशन कैसे है, कस्टमर की एस्पिरेशन के साथ टच होता है। और वही उन्होंने किया। इस तरह पीयूष ने बिना तेल दिखाए, फॉर्च्यून का तेल ही नहीं दिखाया, 3-4 मिनट की ऐड बना दी और ऐड को इतना हिट कर दिया। और ऐड में क्या बोला, वो माँ जो है ना दाल के 2 चम्मच पिलाना चाहती थी और नर्स बार बार रोक रही थी।
दो चम्मच पिलाने दे।
और लास्ट में गाना बजता है, पूरा बचपन जुबां पर रख लिया, पूरा बचपन जुबां, बचपन की यादें थी।
रख लिया तेरी आँच का उतरा जो मैंने चख लिया।
उसकी, क्योंकि दादी के हाथ की दाल बहुत खाई थी। पूरा बचपन जुबा पे रख दिया, तेरी आँच का उतरा जो मैंने चख लिया। बचपन में नॉस्टैल्जिया था और आँच का उतरा जो मैंने चख लिया उसमें एक अफेक्शन था। सबसे अच्छा ऐड वो है जो ऐड ही ना लगे। पीयूष के एड्स और मेरी केस स्टडी में एक कॉमन बात है, स्ट्रॉन्ग कंटेंट। इसलिए पहले से बता रहा हूँ, ऊपर ऊपर से चलना तो रहने दो, ऊपर ऊपर की बात नहीं करता मैं। अगर डेप्थ में चलना है तो एक तो सब्सक्राइब कर लो और सारा का सारा प्लेलिस्ट चेक करो। दूसरी strategy fast forward capturing the non consumer, बड़ी कमाल की स्ट्रैटेजी है। Cadbury बहुत परेशान चल रहा था। Cadbury जितना परेशान चल रहा था, उन्नीस सौ तिरानवे की बात है, उस समय ये अमेरिका गए अपने भाई और अपनी भाभी के साथ में दिवाली मनाने के लिए। और वहाँ पे अमेरिका के अंदर, वहाँ पे जहाँ ये गए जिस घर में, वहाँ पे अचानक उनके बॉस का फ़ोन आ गया, भैया हमारा क्लाइंट Cadbury हमारे को निकालने के चक्कर में है, छोड़ दे दिवाली इंडिया आ जा, छोड़ दे दिवाली इंडिया आ जा। अब ये वहाँ कपड़े कुपड़े सब छोड़ करके वहीं से फटाफट फ्लाइट पकड़े और तुरंत लेके इंडिया लैंड कर गए, क्योंकि Cadbury का मार्केट शेयर गिर रहा था और Cadbury ने और वेंडर्स बुला लिए थे। Cadbury ने उस समय दस वेंडर और बुला लिए। Cadbury का मार्केट शेयर गिरते गिरते सोलह परसेंट से बारह परसेंट पे आ गया, बारह से दस परसेंट पे आ गया और Mars, Wrigley, Hershey's, Nestle, Ferrero Rocher ये सब आगे बढ़ने लगे। Cadbury बहुत गुस्से में था। ogilvy के साथ जब दस और एजेंसीज को बुला लिया और वो भी आकर के पिच कर रहे, तो पीयूष ने वो जो ट्रिप कैंसिल करके फ्लाइट ली, उसमें बोर्डिंग पास के पीछे बैठ के सोचने लगे मैं क्या करूं। बोर्डिंग पास के पीछे बैठ के सोचने लगे कि अठहत्तर परसेंट चॉकलेट, अस्सी परसेंट चॉकलेट खाली बच्चे खाते हैं, और जब बच्चा बड़ा हो जाता है, जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसके मन में होता है कि भाई चॉकलेट खा रहा है बच्चा है क्या, चॉकलेट खा रहा है बच्चा है क्या, है चॉकलेट खाएगा? अब कोई भी बड़ा चॉकलेट खाए, ए बच्चा है क्या तू चॉकलेट खाएगा? हा? अब वो सबके मन में ये फीलिंग कि भाई चॉकलेट तो बच्चों की चीज़ है, अब बच्चे तो भाई लिमिटेड ही हैं, ये वाले बड़े हो गए अगले वाले आ गए, ये वाले बड़े हो गए अगले वाले आ गए, मार्केट शेयर बढ़ ही नहीं रहा। अब ये फ्लाइट में इसने ना एक यंग कपल को चॉकलेट खाते हुए देखा तो सोचा यार चॉकलेट पसंद सबको है, लेकिन उसका एक टैबू है, टैबू है कि चॉकलेट बच्चों के लिए होती है। माएँ बच्चों को ना लालच देती है, काम कर ले तो चॉकलेट दूंगी, आज काम नहीं किया चॉकलेट नहीं मिलेगी तेरे को, नहीं देंगे तो। उन्होंने सोचा कि मैं ऑडियंस की रिपोजिशनिंग कर दूं, मैं बिगर मार्केट सेगमेंट जो कोई नॉन कंज्यूमर है, अगर मैं यूथ को, अगर मैं बड़ों को चॉकलेट खिलाना शुरू कर दूं तो कि बच्चे तो बड़े हो जाएंगे। तो बोर्डिंग पास के पीछे कुछ लाइनें लिखी, कुछ खास है हम सभी में, कुछ बात है हम सभी में, खास है बात है क्या स्वाद है जिंद। तो ये जो है ना असली Cadbury, असली स्वाद जिंदगी का। पिच देने पहुंचे जाके, बाकी पिक्चर्स बड़ी बड़ी पीपीटी लेकर के आए, बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशन समझाएं कि कैसे बच्चों को चॉकलेट ज़्यादा खिलाई जा सकती है, बच्चों को और चॉकलेट कैसे खिलाएं, बच्चों को दो की जगह चार चॉकलेट खिलाएं, एक के साथ में एक चॉकलेट फ्री दे दे, एक साथ में स्कीम लगा दें, कॉम्बो ऑफर दे दें, चॉकलेट ज़्यादा चॉकलेट ज़्यादा चॉकलेट ज़्यादा चॉकलेट। पीयूष की बारी आई, बोला नहीं मार्केट शेयर नहीं चाहिए हमारे को, हमारे को we don't want to buy the market share, we should add a new market share. Cadbury सिर्फ बच्चे को नहीं पूरे भारत को खिलाना है। तो उन्होंने पूछा कैसे? ogilvy जो ये मान चुका था कि Cadbury जैसा रेप्यूटेड ब्रांड अब हाथ से अगर निकल गया तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। पीयूष का ये आइडिया सुनने के बाद बाकी पिक्चर्स को तो लौटा दिया और ogilvy के साथ डील साइन कर ली। और क्या हुआ, पिच के लिए बड़े बड़े पावर पॉइंट नहीं चाहिए, आपके पॉइंट में पावर चाहिए, और पॉइंट में पावर हो तो बात बनती है। तो बच्चे जो है ना किड्स ओनली ब्रांड को उन्होंने चेंज किया। क्रिकेट का बहुत प्यारा स्टेडियम दिखाया, अनयूजुअल। वो लड़की, वो लड़के ने आखिर निन्यानवे रन हो चुके थे और सारे टेंशन में पूरे स्टेडियम के अंदर, आखिरी ओवर आखिरी बॉल, उसको सेंचुरी मारनी थी और धीरे धीरे बॉलर भागते हुए आ रहा है और उसने लेकर के उल्टा शॉट मारा, लोग परेशान हो गए, catch out catch out catch out catch out catch out, वो छक्का हो गया। और जैसे ही वो छक्का हुआ, क्या हुआ, पूरा स्टेडियम हिल गया। और उसकी जो गर्लफ्रेंड थी वो भागते हुए आई और उसने यूं यूं करके जो डांस किया, वो डांस जिस जिसने उस जनरेशन में देखा है ना, मैं बता रहा हूँ आपको, आप पिछले तीस साल के अंदर आपको तीस डांस के स्टेप्स याद नहीं है अगर आप एक एवरेज मैन है, लेकिन उस डांस का स्टेप आपको पक्का याद होगा। तो ग्राउंड में जो यूनिक डांस दिखाया, जो अनयूजुअल किया, जो अनकॉमन किया, जो डिस्प्रपोर्शनेट किया, जो अनुपातहीन किया, जो अजीब किया, वो अजीब याद रह जाता है। वो डांस इतना अनयूजुअल था कि आज पिछले हफ्ते रिलीज हुई किसी गाने का डांस स्टेप आपको याद नहीं होगा, लेकिन इसके डांस स्टेप आज तीस साल से ज़्यादा हो चुके हैं, आज पैंतीस साल हो गए, लेकिन लोगों को याद है। ये म्यूज़िक का बड़ा रोल है इसके बीच में। म्यूज़िक ने बहुत बड़ा रोल किया इस कम्युनिकेशन के अंदर, और वो कम्युनिकेशन ऐसा किया कि ऐड उन्होंने शंकर महादेवन से यूनिक म्यूजिक कॉम्पोजिशन को गवाया, फील गुड फैक्टर दिखाया, कुछ खास है, खास बात है। और हुआ क्या, स्पोर्ट्समैन को चॉकलेट खाते दिखाया, यूथ को चॉकलेट खाते दिखाया, और यूथ को ऐसा लगा कि मुझे लाइसेंस मिल गया इंटेलिजेंस का कि मैं भी चॉकलेट खा सकता हूँ। और यूथ को यानी कि चॉकलेट को सेलिब्रेशन के साथ कनेक्ट कर दिया, उस खुशी के साथ कनेक्ट कर दिया, दिखाया कि कस्टमर की जो एस्पिरेशन है उसको ब्रांड का कम्युनिकेशन बने, और वो कहां से आएगा, ऑब्जर्वेशन से आएगा। ये ऑब्जर्वेशन में बहुत मास्टर थे और म्यूजिक को साथ में जोड़ देते थे ऑब्जर्वेशन के। आज भी Cadbury ogilvy का ही क्लाइंट है। पप्पू पास हो गया, अब कुछ अचीव किया आपने तो भाई चॉकलेट खाओ, कुछ मीठा हो जाए त्योहार में चॉकलेट खाओ, मन में लड्डू फूटा खुशी में खाओ। हाँ, क्या हुआ कि भाई अगर आपका प्यार में कोई स्ट्रगल हो रहा है, बहुत स्ट्रगल हो रहा है तो चॉकलेट खाओ, हाँ, किस मी तो प्यार मिल जाए तो चॉकलेट खाओ। अब क्या हुआ कि इन्होंने दिवाली, होली सेलिब्रेशन, खुशियाँ, त्योहारों में मिठाई से रिप्लेस कर दिया चॉकलेट को। धीरे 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 पूरा टारगेट ऑडियंस बहुत बड़ा कर दिया। पहले कहानी क्या थी, बच्चा है क्या चॉकलेट खाएगा। आज कहानी क्या है, आज पूरा यूथ, पूरा बड़ों को चॉकलेट पसंद थी, लेकिन वो एक टैबू को हटाया इन्होंने अपने कम्युनिकेशन से। People are not interested who you are, they are interested in how do you make them feel. अगर आप वो इमोशनल स्टोरी डाल पाते हो, वो अटेंशन सीकिंग पोटेंशियल जो डांस के साथ, जो म्यूजिक के साथ, वो जो नाचते हुए, वो जो, क्योंकि अनयूजुअल है, स्टेडियम में कैसे घुस जाएगा कोई, स्टेडियम में लोग बाहर बैठे होते हैं, अंदर कैसे घुस जाए, अनयूजुअल है वो, वो अटेंशन सीकिंग पोटेंशियल है। और वो लड़का मुस्कुराया और वो जो शर्माया और उसके बाद जो गले लगाया उन्होंने और फिर साथ में दोनों ने चॉकलेट खाई, वो ब्यूटीफुल जिंगल, वहां से गेम चेंज होता है। इसी ऐड ने Cadbury को बड़ा कस्टमर बेस दिया। और मैं भी आपको सिखाता हूं कि एड्स बनाई कैसे जाती हैं, हुक्स कैसे तैयार करते हैं, जिंगल कैसे करते हैं, टैगलाइन कैसे करते हैं, ब्रांडिंग कैसे करते हैं, कॉल टू एक्शन कैसे करते हैं। इसको आप अपने थैले पे, अपनी वेबसाइट पे, अपने ब्रोशर पे, आपके पास टीवी ऐड का पैसा नहीं है ना, क्यों चिंता करते हो, अपने विजिटिंग कार्ड के ऊपर, अपने जो दफ्तर में लोग काम करते हैं उनकी टी शर्ट के ऊपर, अपने बाहर होर्डिंग के ऊपर, जिस पैकेजिंग मटीरियल में जा रहा है माल उस पैकेजिंग मटीरियल के ऊपर, आपके वेबसाइट के ऊपर, आपके लैंडिंग पेज के ऊपर, आपके ईमेल के सिग्नेचर के ऊपर, कहाँ कहाँ आप डाल सकते हो अगर आपको टैगलाइन बनानी, जिंगल बनानी आ गई। हाँ, विक्स की गोली लो, खिचखिच दूर करो, ये क्या है, इसको बना कर आपने अगर लिखना शुरू कर दिया। मेरे पास एक बंदा आया था जो कि आर्टिफिशियल गोल्ड ज्वेलरी का काम करता था, हाँ, तो वो क्या है, आर्टिफिशियल गोल्ड ज्वेलरी है, इमिटेशन ज्वेलरी है।
उसने कहा यार मेरा जिंगल बना सकते हो, लीडरशिप फनल प्रोग्राम की बात है। और वहीं स्टेज पे खड़ा होकर के पूछा भाई मेरा जिंगल बना सकते हो आप, आप जिंगल बनाते हो सबका? तो मैंने कहा क्या करते हो आप? बोला इमिटेशन ज्वेलरी है, असली सोना नहीं है। तो मैंने कहा इसको ऐसे बनाओ, सोने से कम नहीं खोने का गम नहीं। वो बड़ा मुस्कुराया और पूरे हॉल के अंदर घड़ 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 तालियां बज गई। सोने से कम नहीं, यानी कि नॉट लेस देन गोल्ड, लेकिन खोने का गम नहीं, ये महंगा नहीं पड़ेगा आपको। ये है लीडरशिप फनल प्रोग्राम, जहां मैं कल्चर बिल्ड कराता हूँ एक्स्ट्राऑर्डिनरी business का, जिसके बारे में लोग खुद ही इसकी कसम खाते हैं, लोग आकर के हमारे को ज्वाइन करते हैं और आप खुद सुनो ना उनसे।
हमारा पूरा विजन बदल गया, सोचने का तरीका बदल गया।
Dr Vivek Bindra जी के साथ जुड़े हैं हम लोग। जुड़ने का ये हुआ कि जो हमारे को चौंतीस साल लगा, मेरे को लग रहा है कि हम दो साल में अचीव कर लेंगे वो टारगेट।
प्रैक्टिकली आकर के यहाँ पे सीखने के लिए कितना कुछ है।
प्रैक्टिकल एक्शनेबल स्टेप्स है जिनको अप्लाई करके business को 10x या 100x कर सकते हैं।
जितनी वैल्यू मुझे मिल रही है ये तो पैसा कुछ भी नहीं है इसके आगे, मैं इसका पचास गुना बना लूंगा।
ऐसे ऐसे टूल्स दिए हैं जिनके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं था कि उनको यूज़ करके हम अपने business को कैसे ग्रो कर सकते हैं और अपने business को कितनी ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं।
It is a right, right platform, right people. You can come and join and grow your business.
एक बार आकर के ज़रूर से इस प्रोग्राम को अटेंड कीजिए और देखिए कि आपका माइंडसेट कैसे चेंज होता है।
यहाँ पे आने का मालूम पड़ा कि सर का ढक्कन खुल गया।
Leadership funnel is definitely a better platform. यहाँ पर ना सिर्फ थियोरेटिकल बल्कि प्रैक्टिकल नॉलेज भी दी जाती है, how to apply all those things in your practical business.
आज तक हजारों entrepreneur ने अपने business को एक्स्ट्राऑर्डिनरी बनाया है और अगला लीडरशिप फनल मैं दिसंबर में करने जा रहा हूं, हर महीने में कर रहा हूं। ये बस एक चैलेंज है, सीट्स लिमिटेड होती हैं, तो आपको पता लगाना है। फास्ट फॉरवर्ड तीसरी strategy चलते हैं, फियर बेस्ड मार्केटिंग। ऐसी मार्केटिंग जिसमें डराया ना जाए लेकिन सामने वाले को डर लग जाए, पता भी ना लगे और वो घबरा जाए। ऐसा साइकोलॉजिकल फिनोमिना कि आप इन्फ्लुएंस करते हो सामने वाले के डिसीजन और उसके बाइंग बिहेवियर को, अब वो घबराहट के मारे फट से खरीद लेता है लेकिन उसको पता नहीं चलता कि उसने घबराहट के मारे खरीदा है। ये बड़ा गेम चेंजर चीज़ है। ये सीखो। Piyush Pandey कहते हैं Pushpa I hate tears but I love fear. हाँ, <laughs> तो वो क्या कहते हैं, अगर फियर ऑफ मिसिंग आउट आ गया मतलब कस्टमर आ गया, क्योंकि डर के आगे जीत नहीं है, डर के साथ में जीत है। ये नया स्टाइल था इनका। ये इन्होंने पिडिलाइट में किया, यानी कि फेविकॉल की एड में किया। फेविकॉल की एड में एपॉक्सी कंपाउंड जो होता है ना, एमसील, एमसील की एड थी उस समय। और अब कोई भी एजेंसी पिडिलाइट के साथ काम नहीं करना चाहता था, क्योंकि फेविकॉल एक ऐसी चीज़ है जो दिखती नहीं है। फेविकॉल ऐसी चीज़ है जो अंदर लग गई, अब दिखेगी तो है नहीं, यानी कि बड़ी बोरिंग सी चीज़ है, कस्टमर को समझ ही ना आए। अभी कारपेंटर ने इस्तेमाल करना है, कस्टमर का क्या मतलब। तो उसके जो फाउंडर थे बीके पारेख, वो पीयूष जी से मिले कि भैया ogilvy ऐड करेंगे क्या, आप कर लेंगे। अब Piyush Pandey, बाकी सब बच रहे थे, Piyush Pandey जी ने बचने की कोशिश नहीं करी, बेचने की सोची, बचने की नहीं सोची। दिक्कत ये थी कि पिडिलाइट, फेविकॉल, या फिर ये इनके जितने बाकी सारे प्रोडक्ट्स हैं, एमसील, ये ऐसे प्रोडक्ट बनाते हैं जो इनविजिबल है, दिखेगा नहीं। फर्नीचर में लगा फेविकॉल, छत पे लगने वाला Fevicol, doctor Fixit, M seal, epoxy compound, फटे जूतों में फेविक्विक लग रहा है, जूते के अंदर लग गया ना, दिखेगा थोड़ी। अब चैलेंज है कि मैं इनविजिबल चीज़ को विजिबल कैसे करूं। तो बाकी सारी एजेंसी बता रही थी कि भाई टेक्नोलॉजी अच्छी है हमारी, प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन अच्छा है, चिपकाएगा अच्छा, भाई कमाल का है, बड़ा बढ़िया चिपकाता है। पीयूष ने सोचा, बोला फ़ायदा सब बता रहे हैं, मैं ना यूज़ करने का नुकसान बताता हूँ। पीयूष कहते थे कि लोग जो है ना फियर से ड्राइव होते हैं, अगर उनके मन में फियर आ जाए लेकिन उनको पता नहीं चलना चाहिए आ जाए, मजाक मजाक में आ जाए।
उसको पोटेंशियल बताओ कि प्रोडक्ट ना इस्तेमाल करने से आपका नुकसान क्या होगा, हाईलाइट कर दो वो नेगेटिव इफेक्ट कि तुमने नहीं खरीदा तो नुकसान क्या हुआ। ध्यान से सुनना सारी स्ट्रैटेजीज, ये बहुत डेप्थ है, इन स्ट्रैटेजीज को छोड़ो मत, चाहे वीडियो लंबे मैं इसीलिए बनाता हूँ, इतना समय आपके लिए इसलिए लगाता हूँ। उन्होंने सोचा कि अगर ये प्रोडक्ट ना हो तो उसका इतना बड़ा नुकसान दिखाओ कि कस्टमर तुरंत खरीद ले। अब एम सील की ऐड थी, एक बूढ़ा आदमी बेचारा डेथ बेड पे है, वहाँ सब डॉक्टर वॉक्टर भी अब हाथ जोड़ चुके हैं, भैया अब सब काम हो गया पूरा, और वो अपनी वसीयत पे साइन कर रहे हैं, और शैतान बेटा उनका, शैतान बेटा, ए पापा एक जीरो और, एक जीरो और, आ, फिर चुम्मी लेता है पापा के, पापा एक जीरो और, ए बढ़ाए भी क्या, दो ही जीरो बढ़ाए, दो और बढ़ाओ ना, दो और बढ़ाओ ना, और सारे बढ़ जाते हैं। उसके बाद कहता है दवाई ववाई खिलाओ उनको, और वो निकल लेता है, निकलता है, जैसे ही बाहर जाता है बूंद टपकती है, वो एक के ऊपर लग जाती है, और वो पूरा की पूरी जो है ना, एक मिट गया तो खाली जीरो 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 रह गए। और क्या बोले, सिर्फ एक टपकती बूंद आपकी किस्मत बदल सकती है, घर में रखिए एमसी।
सिर्फ एक टपकती बूंद आपकी किस्मत बदल सकती है। घर में रखिए एमसील हमेशा।
बारिश के दिनों में ना हिंदुस्तान के घरों में छत टप, छत टपकना एक आम बात हुआ करती थी। ये ऐसी प्रॉब्लम है जो हर किसी ने कभी ना कभी विटनेस किया होगा। तो वो जो विटनेस किया, अब ब्रांड को कैसे कम्युनिकेट करें, और ऑब्जर्वेशन का काम है। इनसे आप इमेजिनेशन और ऑब्जर्वेशन सीखो कि मैं कैसे ऑब्जर्व करूं कि कस्टमर की ज़िंदगी में घुस जाऊं। और कस्टमर की ज़िंदगी में आप कैसे घुसते हो कि कस्टमर की एस्पिरेशन ही मेरा कम्युनिकेशन होना चाहिए। कस्टमर क्या चाहता है वो मेरा कम्युनिकेशन होना चाहिए। कस्टमर की चाहत से मेरा कम्युनिकेशन निकल के आएगा, और वो कहां से आएगा? ऑब्जर्वेशन से आएगा। ह्यूमर के साथ में इन्होंने क्वांटिफाई करके दिखा, दिखा दिया कि क्या नुकसान हो सकता है। बोले कि मुझे अर्जेंसी ऐसे क्रिएट करनी है कि मतलब ऐसे घड़ी की टिक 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 बज जाए सामने वाले के माइंड में। एक और ऐड फेविकोल की बताता हूँ। ये साउथ इंडियन म्यूजिक के साथ में ना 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 करते म्यूजिक बजाया है, और दुकानदार नदी के किनारे जाकर के इलीगल दुकान लगा के लकड़ी का दरवाज़ा खोल के खड़े हुए हैं जी। और वो पुलिस वाले के वहाँ से बच्चे ने सीटी मार दी, पुर्र भाई आ रही है पुलिस, आ रही आ रही आ रही है, हैं दुकान हटाओ दुकान। अब दुकान कहाँ हटाए, उन्होंने उठा के दुकान को धक्का दे दिया, पानी के अंदर डाल दिया, और पानी के अंदर डाल दिया। अब जो बेचारे तीन थे एक्सपर्ट पुराने, उन्होंने फेविकॉल मरीन लगाया हुआ था, और जो बाकी आखिरी था उसने लगाया नहीं। अब बात इसे क्या बोलते हैं, अनएक्सपेक्टेड डिलाइटफुल सरप्राइज। आप जब ऐड में देखोगे ना मज़ा आ जाएगा।
फेविकॉल मरीन नहीं लगाया तो क्या मरीन लगाया? फेविकॉल मरीन असली वाटरप्रूफ एडहेसिव।
अब क्या ये बिफोर एंड आफ्टर कॉन्ट्रास्ट है, ये L H S R H S है, left hand side right hand side. इसने फेविकॉल मरीन लगाया था, इसने नहीं लगाया था, ये कॉन्ट्रास्ट दिखा दिया, हम्म, ये बिफोर एंड आफ्टर दिखा दिया, दो चीज़ों को कंपेयर करके दिखा दिया। सामने वाला घबरा गया, भैया फेविकॉल मरीन नहीं लगाया तो क्या लगाया, लगाओ भैया लगाओ, नहीं तो फंस जाएंगे, दिक्कत हो जाएगी, आए लकड़ी गई। और उस चक्कर में जो है माइंड के अंदर वो पिक्चर, वो ये ना, ही विल स्पार्क इमेजिनेशन।
कहाँ से लाएगा? ऑब्जर्वेशन से। हाँ, क्योंकि पुलिस वाला आता है अपनी गाड़ी में आकर के देखता है इलीगल लगाया गए, पकड़ो उसको, पकड़ो। उस चक्कर में फेविकॉल मरीन को ऐसे दिखाया उन्होंने, हाँ, और वहीं से गेम चेंज हो गया। आपको भी सीखना है ना कैसे अर्जेंसी क्रिएट करते हैं अपने ऐड में, वो negative effect of not buying डाल दो बीच में। हाँ, वो टेक अवे भैया ले जाएंगे तुमसे, उसकी अलमारी चली गई ना, पूरा दुकान ले गए उसकी। हाँ, जैसे भगवान सब कुछ छीन लेते हैं मृत्यु के समय, क्या कहते हैं, मृत्यु सर्वहरश्चाहम, मैं मृत्यु के समय सब कुछ छीन लूंगा तुमसे, इसीलिए अभी भक्ति करो। पहले से भगवान, भगवान भी फोमो के साथ खेल रहे हैं भगवत गीता में, है जी, सारे अपने भक्तों को अर्जुन को बता रहे हैं मृत्यु के समय सब कुछ, मृत्यु सर्वहरश्चाहम। तो आप असली Advertising भगवान से भी सीख सकते हो, हैं? तो वो सामने वाले की जिसकी खत्म हो गई भाई अलमारी, नाउ और नेवर, अब तो नेवर पे आ गया, खत्म हो गई, अभी नहीं तो कभी नहीं। तो या तो सेंस ऑफ अर्जेंसी होगी, नहीं तो सेंस ऑफ रिग्रेट होगा आगे चल के। इन्हीं एड्स ने एडहेसिव कंपनी पिडिलाइट, जो चिपकाने वाले ब्रांड थे, जो बोरिंग से ब्रांड थे, जो ब्रांड का जिसका आदमी का कोई मतलब नहीं एंड कंज्यूमर का, ये कारपेंटर का ब्रांड था, उसको हाउस होल्ड ब्रांड बना दिया। अब चाहे फेविकॉल हो, फेविक्विक हो, एमसील हो, ये एड लोगों को मुंह जबानी सारे याद हो गए। आपने अपने दोनों के दोनों एड में अपने एक कॉमन चीज़ नोटिस करी, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, नहीं आपसे पूछ रहा हूँ, कॉमन चीज़ क्या नोटिस करी मैं बताता हूँ। दोनों ऐड के लास्ट में क्लाइमेक्स था जो कि अनएक्सपेक्टेड डिलाइटफुल सरप्राइज दे रहा है। स्टोरी के एंड में अगर रूल क्या है, अगर स्टोरी का क्लाइमेक्स पहले ही पता चल जाए वो स्टोरी फ्लॉप हो जाती है। जिस मूवी का, जिस वेब सीरीज का क्लाइमेक्स पहले ही पता चल जाए वो फ्लॉप हो जाती है। तो ये क्या क्लाइमेक्स नहीं पता लगने देते, आदमी देखता है और अचानक क्लाइमेक्स अजीब सा निकलता है, वो अजीब सी चीज़ याद रह गई। That is what how he imagines his communication. ये हमेशा इनका पीयूष जी का यही मानना है, ये इनका सोचने का तरीका है कि क्लाइमेक्स को प्रेडिक्ट करना इंपॉसिबल हो जाए। फास्ट फॉरवर्ड चौथी strategy, community target ad, CTA, community target ad. ये देखते थे कि भाई ऐसा है, एक चीज़ समझो, पीयूष ऐड बनाते हुए जरूर ध्यान देते हैं कि ऑडियंस है क्या मेरे लिए। इसके पीछे एक दिलचस्प कहानी आपको सुनाता हूँ। ये इनके बचपन की कहानी है। पीयूष एक बार स्कूल में उनके जयपुर रहा करते थे ये, तो जयपुर से थे और 11 भाई बहन, 11 लोग परिवार के अंदर थे और बहुत सारी बहनें थी। ईला अरुण आप जानते हैं सिंगर, वो भी इनकी बहन थी। तो पिताजी से बोले कि पोइट्री कंपटीशन है, मुझे कुछ सिखा दो। पिताजी ने मीरा का विषपान, बहुत ही कठिन सी कविता सिखा दी, मीरा का विषपान। अब बच्चे हैं सामने बैठे हुए, ये स्टेज पे आके पीयूष ने सुनाई, किसी बच्चे को समझ नहीं आई, किसी टीचर को समझ नहीं आई। पीयूष इस कंपटीशन के अंदर लास्ट आए और सबने बहुत मजाक उड़ाया, किसी को कुछ समझ में नहीं आया। अब बहुत ये दुखी होकर घर पहुंचे, बोले क्या सिखा दिया आपने? तो पिताजी बोले अफसोस मत करो, वो सारे गधे हैं, उनको इसलिए समझ में नहीं आया। बोले अगली बार कंपटीशन होना, मैं बताता हूँ क्या करना। अगली बार कंपटीशन के अंदर पिताजी ने इनको बच्चों के हिसाब से कविता सुनाई। हुँ? क्या क्या बोले वो? कहते इधर भी गधे उधर भी गधे, जिधर देखता हूँ गधे ही गधे, गधे हंस रहे आदमी रो रहा, हिंदुस्तान में हाय ये क्या हो रहा। और सारे जोर जोर से हंसने लगे, सारे बच्चों ने तालियां बजाई, पीयूष फर्स्ट आ गए, उनको गोल्ड मेडल मिल गया। अब ये गोल्ड मेडल उनको याद रह गया। जो पब्लिक में इज्जत हुई उनको, इधर भी गधे उधर भी गधे, हाँ? आदमी रो रहा, हिंदु, ये हिंदुस्तान में क्या। अब ये ना पीयूष को समझ में आ गया कि भाई अगर ऑडियंस के हिसाब से बात नहीं करोगे तो काम नहीं चलेगा। और उसको उन्होंने ब्रांड्स में बहुत यूज़ किया कि कस्टमर का एस्पिरेशन, ऑडियंस का एस्पिरेशन होना चाहिए मेरा कम्युनिकेशन। इसी कविता के चक्कर में जीत गए। अब फेविकॉल का जो जो एक्चुअली कस्टमर है वो कारपेंटर है, तो उन्होंने कारपेंटर्स को ले आया ऐड के अंदर, कारपेंटर को दिखाना शुरू कर दिया, कम्युनिटी सेंट्रिक ऐड बना दी, एक बड़ी प्यारी सी ऐड बनाई। अब टीवी के अंदर जो है ना, लड़का और लड़की पुल के साथ में बहुत ऊंचे पुल पे लटके हुए, पकड़े रहना छोड़ना नहीं, पकड़े रहना छोड़ना नहीं, पकड़े रहना छोड़, बार बार बोले पकड़े रहना छोड़ना नहीं। अभी सोचे गिरेंगे नहीं गिरेंगे, सारे कारपेंटर अपना काम करते करते देख रहे हैं टीवी, गिरेंगे कि नहीं गिरेंगे, पकड़े रहना छोड़ना नहीं, गिरेंगे कि नहीं गिरेंगे, पकड़े रहना छोड़ना नहीं। ऐड देखो आप,
अरे ये भी कोई फिल्म है? हट।
पकड़े रहना, पकड़े रहना,
छोड़ना नहीं, छोड़ना नहीं।
देखो भैया डब्बा उठा लिया फेविकॉल का, उसने गिर गए हैं जी। तो कलेक्शन बढ़ाना है तो कनेक्शन बढ़ाना पड़ेगा अपनी कम्युनिटी के साथ। साइकोलॉजी क्या है, कारपेंटर को ऐड दिखाने में कम्युनिटी का कनेक्ट लेकर के आ गए। कारपेंटर को याद रह जाना चाहिए क्योंकि कारपेंटर ही एक्चुअली फेविकॉल कंपनी का मालिक है। फेविकॉल का कंपनी का मालिक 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 है ही नहीं। पीयूष जानते थे कि मेरे को ऐसा एग्जैजरेशन करना है कारपेंटर की लाइफ में कि उसको रिकॉल आ जाए, और फेविकॉल के कारण ये जो मूवी का सीन का जो एग्जैजरेशन किया, ये ह्यूमर, ये चुटकुला, content is fire but community is gasoline, और वो कम्युनिटी जो है ना वो गैसोलीन बन गया वहां पे। क्या जो कारपेंटर की एस्पिरेशन है हुँ? उसको अगर मैं अपने साथ जोड़ दूं, और ये कहाँ से लेकर के आते हैं, ऑब्जर्वेशन से लेकर के आते हैं। अब नेक्स्ट एम था इनको फेविकॉल को छोटे छोटे शहरों में लेकर जाना। पीयूष हमेशा कहते थे कि अपने अंदर के बच्चे को मरने मत दो, क्योंकि बच्चा सबसे ज़्यादा क्रिएटिव सोच सकता है, क्योंकि बच्चे को ना कुछ अभी ठप्पा लगा नहीं है दिमाग में, उसके उसके दिमाग में बहुत सारी क्रिएटिविटी अजीबोगरीब आ सकती हैं। तो अपने दिमाग के अंदर क्रिएटिविटी लानी तो अपना बच्चे को मत मारो। उनको याद आया बचपन में गाँव जाने के लिए बस खचाखच भरा हुआ करती थी, बस के अंदर भारी भरकम लोग ही लोग, लोग ही लोग, उसमें लोग अपनी बकरियां अपनी मुर्गियां भी लेके जाया करते थे। ट्रक भर गया, ट्रक में लटक लटक के लोग जा रहे हैं। और 40 सेकंड की इन्होंने ऐड बनाई और उस ऐड में 35 सेकंड बस धीमा धीमा ट्रक हिलता हुआ दिखाया इन्होंने। ट्रक हिल रहा है, पूरे भरे हुए लोग चिपके हुए आपस में, और कोई नहीं गिर रहा है, कोई नहीं गिर रहा है, ट्रक चल रहा है जी। और लास्ट में क्या, लास्ट में एंड में 5 सेकंड दिखाया। ये ऐड को ऐड की तरह दिखाते नहीं थे, बेचते नहीं थे कुछ। लास्ट में फेविकोल का जोड़ जोड़ है, टूटेगा नहीं। आप कस्टमर को तभी समझा पाओगे जब आप उसकी जगह, उसकी समझ को अच्छे से समझ जाओगे, क्योंकि यही मैं आपको बार बार समझा रहा हूँ कि कस्टमर का एस्पिरेशन होना चाहिए ब्रांड का कम्युनिकेशन, और वो जो इमेजिनेशन है कम्युनिकेशन का वो ऑब्जर्वेशन से आता है कि कस्टमर की जर्नी में घुस के ऑब्जर्व करो। फास्ट फॉरवर्ड, पांचवी strategy, psychology of psychological stickiness. Psychology of psychological stickiness, क्या अर्थ हुआ इसका? साइकोलॉजिकल स्टिकीनेस आ जाए, मेरी साइकोलॉजी ऐसी हो कि मेरे कस्टमर के माइंड में साइकोलॉजिकली मैं स्टिक कर जाऊं। ऐसी मैं साइकोलॉजी कैसे बिल्ड करूं कि मैं वो सोचूं कि कस्टमर हमेशा मेरे बारे में सोचता रहे। पीयूष चाहते थे फेविकॉल की फिजिकल स्टिकीनेस की ऐड बनाते थे, उसको मेंटल स्टिकीनेस बनाने की कोशिश करी और वो मेंटल स्टिकीनेस की क्रिएटिव पोजिशनिंग उन्होंने करी। ऐड में दिखाया कि फेविकॉल की वजह से फेविकॉल का डब्बा साइड में पड़ा हुआ, अब आदमी जो है ना सो रहा है और नींद में सोते सोते हीरोइन को देख रहा है। वो हीरोइन बैठी हुई है वहीं पर ही। हाँ, अब ट्रेन में इतनी भीड़ हुआ करती थी और इतनी भीड़ के अंदर ट्रेन में कटरीना कैफ, बहुत सुंदर, पहली बार उसको कास्ट किया इन्होंने। अब कटरीना कैफ बैठी है और वो दूल्हा सोच रहा है कि कटरीना को मैं कैसे मिलूं, और जोर से ऐसे ऐसे भाग रहा है कटरीना को पकड़ने के लिए, भाग नहीं पा रहा क्योंकि बाजू में फेविकॉल का डब्बा है। तो ये मेंटल स्टिकीनेस। पीयूष कहते थे कि सेलिब्रिटी इंपॉर्टेंट नहीं है, सेलिब्रिटी के साथ स्क्रिप्ट इंपॉर्टेंट है, स्क्रिप्ट हीरो होना चाहिए। अगर सेलिब्रिटी बहुत सारी आ जाए और स्क्रिप्ट अच्छा नहीं है तो ठग ऑफ हिंदुस्तान बन जाएगी, रूप की रानी चोरों को राजा हो जाएगी। सेलिब्रिटी तो बहुत बढ़िया है, पर अगर स्क्रिप्ट अच्छी नहीं है तो गेम ओवर हो जाएगा। आमिर खान की पिक्चर आई थी, है जी, हाँ जी हाँ जी करता रहा, सरदार जी बने थे उसके अंदर, वो पीछे रिसेंटली आई थी करीना कपूर के साथ। अब वो स्क्रिप्ट ही इतनी कमजोर, आदमी रो पड़ा मूवी देख करके, बहुत दुखी हो गया। अब एड में हीरोइन है वो कोई बात नहीं, लेकिन एड का हीरो स्क्रिप्ट होनी चाहिए और स्क्रिप्ट को उन्होंने हीरो बनाया। और पीयूष कहते हैं कि जी ऑडियंस की जेब तक पहुंचने के लिए पहले उनके दिल तक पहुंचना पड़ेगा। और ये सारे एड इतने सक्सेसफुल थे कि सीरियल की कहानी भूल जाओगे, मूवी की कहानी भूल जाओगे, इनके एड याद रखते थे। और वो ट्रेन के अंदर एड बनाए तो ट्रेन वाले इतने खुश हुए, भारत रेल, भारत रेल ने, इंडियन रेलवे ने इनको भी अपनी भी एड बनाने के लिए दे दी कि भारत रेल, उसके ऊपर क्या भारत रेल देश का मेल। अब ये क्या करते हैं, म्यूजिक जरूर डालते हैं क्योंकि म्यूजिक याद रह जाता है। राइट ऑडियंस की बात हो रही है ना, तो मेरी ऑडियंस यानी कि आप भी मेरी राइट ऑडियंस हो और आपके दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और कमेंट बॉक्स में बताइए एक और किस किस टाइकून की देखना चाहते हैं वीडियो, क्योंकि अगला मेरे मन में इस समय मुकेश अंबानी चल रहे हैं। मुकेश भाई, उनके बारे में उन्होंने अलग अलग इतने सारे एम्पायर्स को कैसे बिल्ड किया, इतने सारे business को कैसे मैनेज किया। फास्ट फॉरवर्ड, छठी स्ट्रैटेजी, मैस्कॉट मार्केटिंग। मैस्कॉट होता क्या है? मैस्कॉट वो कैरेक्टर होता है जो आपकी ब्रांड की आइडेंटिटी बनता है। हाँ, आपने देखा ना अमूल का एक मैस्कॉट है, वो छोटी सी लड़की जो है वो उसका मैस्कॉट है। तो मैस्कॉट से एक आइडेंटिटी तैयार हो जाती है। मैस्कॉट कई बार जिंगल भी हो सकता है और कई बार फिजिकल भी हो सकता है। अब उन दिनों 2009 की बात थी, आईपीएल सीजन 1 तो हो चुका था और सुपर हिट हो गया, आईपीएल का सीजन 2 आ गया और आईपीएल सीजन 2 इतना हिट हो गया कि अब सब ब्रांड्स को आईपीएल में घुसना था। अब वोडाफोन एयरटेल का मार्केट शेयर खाना चाहता था। वोडाफोन के मन में आया क्योंकि एयरटेल की ट्यून उस समय पहले हिट हो चुकी, ना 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 ना। अब वोडाफोन को टेंशन हो गई, अब भैया ऐसा ना हो जाए कस्टमर हमको कह दे ना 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 ना। और वो घबराहट के कारण पहुंच गए Piyush pandey के पास, अरे भैया कस्टमर हमको कह रहा ना ना ना, वो भैया एयरटेल के चक्कर में हमारे को बोले जा रहा ना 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 ना, कुछ करा दे, हाँ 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 करा दे। तो उसने सोचा यार ठीक है ऐसा करते हैं, आईपीएल पकड़ते हैं। वोडाफोन को अपना थ्री जी लॉन्च करना था, ऐसा ऐड चाहिए था एंगेजिंग हो, यूनिक हो। और पीयूष भी सोचे, अपना नहाते हुए सोचे, खाते हुए सोचे, पीते हुए सोचे, क्या करूं क्या करूं क्या करूं। उनके माइंड में एक आइडिया आया, वो सोचे कि भाई नॉर्मली एक, एक, एक ओवर खत्म होने के बाद ब्रांड अपनी वही ऐड दोबारा दिखा दे, ब्रांड अपनी वही ऐड दोबारा दिखा दे, वही ऐड दोबारा दिखा दे। अब कस्टमर बोर हो जाता है एक ऐड को बार बार देख करके। पीयूष ने बोला कि भाई बार बार एक मूवी का नहीं देख सकते, बार बार आप एक ऐड को नहीं देख सकते, बार बार एक गाना तो सुन सकते हो। तो पीयूष ने अपनी टीम से कहा कि भाई मैं ऐड में ना स्टार नहीं लेकर के आऊंगा, मैं जो लेके आऊँगा वो खुद ही स्टार बन जाएगा। इन्होंने चेंज कर दिया मॉडल। इन्होंने क्या किया, एक एलियन उठाया और खुद ही डिजाइन किया और कैरेक्टर बना दिया जूजू। जूजू इतना अनयूजुअल, इतना अनकॉमन, लोगों ने पहली बार देखा था। ये क्या कार्टून नाच रहा है भाई, है? अच्छा, उसने हर कार्टून को अलग तरीके से नचा दिया, इतना अनकॉमन, इतना अनएक्सपेक्टेड। अब जो चीज एक्सपेक्टेड नहीं होती वो रजिस्टर हो जाती है। तो अगर एक्सपेक्टेड चीज़ है कि भाई आप सचिन तेंदुलकर ने छक्का मार दिया और ठीक है जी मारना ही था उसने, है जी छक्का तो मारना ही था, लेकिन अगर बोले सचिन तेंदुलकर ने रॉकेट बना दिया, और रॉकेट थोड़ी बनाएगा वो, अनयूजुअल है। तो उन्होंने सोचा कि यार मैं कुछ ऐसा अनयूजुअल करूं कि एकदम लोगों का अटेंशन पहुंच जाए वहां पे, और एड का बजट लो कर देता हूं, क्योंकि भाई फिल्म स्टार लाऊंगा करोड़ों रुपए लग जाएगा, अब जूजू खुद ही बना देता हूँ जी, पैसा नहीं लगना उसका। टर्न अराउंड टाइम फास्ट है, फिल्म स्टार के साथ तीस तीस दिन लग जाते हैं, वो अपनी डेट देता नहीं है, शूट करते हो, रीटेक करते हो, ये टेक करते हो, वो टेक करते हो, जूजू घर का बनाया हुआ कैरेक्टर है, बना दिया, और एक फ्रेशनेस आ जाएगी, एक नयापन आ जाएगा, एक ऐसी चीज़ जो कभी किसी ने देखी नहीं, उसका रिकॉल वैल्यू ज़्यादा होगा, स्ट्रॉन्गर रिकॉल वैल्यू होगा, और टाइम बैरियर मेरा खत्म हो गया। सेलिब्रिटी के साथ एड टाइम बाउंड है, जूजू तो मेरा अपना एक्सक्लूसिव है। सेलिब्रिटी कहेगा एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है भाई, एक साल के बाद दोबारा लूंगा ढाई करोड़ रुपए। और जूजू क्या है जी, हमारे घर का है, जितना मर्जी लगा लो, जूजू थोड़ी पैसे मांगने आ रहा है। तो अब इन्होंने जूजू की जब प्रिपरेशन करी, जूजू को बनवाया ह्यूमन एक्टर से, लेकिन उनकी बॉडी सूट ऐसे अजीब बना दिए और कैमरा एंगल ऐसे कर दिया कि भाई उस कैमरा एंगल को लोअर फ्रेम रेट के साथ लगाया तो वो जूजू छोटे छोटे लगने लगे, बच्चे जैसे पता नहीं कहीं और से आ रहे हैं। और वो बात कैसे करेंगे, वो गिबरिश लैंग्वेज नहीं समझते आप, गिबरिश गिबरिश, अब कुछ भी बोलेगा वो, और समझ ही नहीं आ रहा क्या बोल रहा है आदमी, और ध्यान से सुने, अरे क्या बोल गया, क्या क्या बोल गया, अगली बार ऐड आने दो, अगले ओवर के बाद फिर आएगा, क्या बोल गया, क्या बोल गया। उस चक्कर में आदमी देखे, अब रबड़ पेस्टेड छोटे छोटे जूजू, नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे से, और जूजू इतने हिट हो गए, लोगों ने पहली बार देखा, सबका ध्यान चला गया। पीयूष ने ध्यान तो खींचा, बात थी कि अब इंटरेस्ट बनाए कैसे रखें। पीयूष कहते हैं आदमी अच्छा म्यूजिक रिपीट कर सकता है, सेम स्टोरी बार बार नहीं सुन सकता है। तो उसे सोचा कि एक ऐड नहीं बनाऊंगा, दो ऐड नहीं बनाऊंगा, चालीस दिन चलेगा आईपीएल, चालीस ऐड बनाऊंगा। जूजू तो मेरे घर का, जितनी मर्जी बना लो। और जूजू के साथ मिलकर उन्होंने चालीस ऐड अलग अलग प्रकार के अलग अलग वोडाफोन की सर्विसेज को घुसा दिया बीच में। जूजू पहले अपना ड्रामा करें, नौटंकी करें, बाद में हल्का सा वोडाफोन की एक नई सर्विस दिखा दें। अब लोग मैच को भले ही स्किप कर दें, ओवर को स्किप कर दें, वो जूजू की ऐड को स्किप नहीं करते। और जूजू की ऐड को स्किप नहीं किया, ये क्या ऑब्जर्वेशन, इसी को बोलते हैं, इससे सीखो आप ऑब्जर्वेशन। ऐड का इंपैक्ट मालूम है क्या हुआ? तेईस परसेंट मार्केट शेयर बढ़ गया, सेवन पॉइंट सिक्स मिलियन नए कस्टमर आईपीएल के बाद वोडाफोन में आ गए। जूजू इंटरनेट पर छा गया और ऐड को इतने अवार्ड्स मिले। फेसबुक पे जूजू के अकाउंट बन गए, ऑर्कुट पे जूजू के अकाउंट बन गए, फैन पेज बन गए, हर जगह जूजू जूजू चल रहा था उस समय। वो वोडाफोन का मैस्कॉट, उसने इतना अटेंशन ग्रैब कर लिया, वहां से गेम चेंज हुआ। फास्ट फॉरवर्ड, सातवीं strategy, guerrilla marketing. Guerrilla marketing क्या, एक बड़ा सिंपल भाषा में समझाता हूं। वो क्रिएटिविटी, वो क्रिएटिविटी पे एम्फेसाइज करो जिसमें बजट ना लगे और ब्रांड को बड़ी रिस्पेक्ट मिल जाए, ब्रांड को लोग बहुत पसंद करें बिना खर्चा किए, इसे बोलते हैं गोरिल्ला मार्केटिंग।
अब बिना पैसा लगाए कैसे करें? 2006 की आपको कहानी सुनाता हूं। मध्य प्रदेश सरकार टूरिज्म की ऐड करनी है। अब टूरिज्म की ऐड कौन करता था उस समय? कौन टूरिज्म की ऐड में कोई पैसा नहीं लगाता था। लेकिन उन्होंने प्रपोजल मंगाए। अब प्रपोजल में बहुत सारी एजेंसी पहुंच गई। ogilvy को बहुत दिनों से था कि गवर्नमेंट प्रोजेक्ट लेने हैं हमारे को, बड़े ब्रांड तो बहुत मिल रहे हैं, इसको खोना नहीं है। तो ogilvy की साइड से इन्होंने Piyush Pandey को भेज दिया। भाई Piyush Pandey सबसे बुद्धिमान आदमी है। वैसे भी भारत में इतना बुद्धिमान आदमी ऐड बनाने वाला कभी नहीं मिला, इसीलिए कहानी बहुत जरूरी है समझना। उस समय की टूरिज्म मिनिस्टर मध्य प्रदेश में यशोधरा राजे थी। यशोधरा राजे के साथ मीटिंग हुई। अब मीटिंग में गवर्नमेंट के लिए आखिरी प्रायोरिटी थी टूरिज्म, और टूरिज्म के लिए बजट सपोर्ट कुछ है नहीं। मिनिस्टर ने टाइम भी बहुत थोड़ा दिया, हाँ बोलो बोलो जल्दी बोलो। पीयूष ने बोला ऐसी एड फिल्म की कहानी सुनाई, इतना बढ़ा देंगे आपके यहाँ पे, बहुत टूरिस्ट आने लग जाएगा, ये देखो ऐसी ऐड की स्क्रिप्ट है, ए छोड़ो ये फिल्म शूट के पैसे नहीं है हमारे पास में। और पीयूष चकरा गया, करे फिल्म शूट के पैसे नहीं है, अब मैं बिना पैसे के अपनी जेब से लगाऊंगा पैसे, कैसे बनेगी ऐड। अब पीयूष ने फिर वहीं हाथ क्या बोला, भाई जाने नहीं दूंगा मौका। हाँ तो उन्होंने बोला एक काम करते हैं, हम क्या करते हैं, स्टिल फोटोग्राफी लेंगे, उसी से ऐड बना देंगे। बोले स्टिल फोटोग्राफी, उसका भी पैसा नहीं है हमारे पास। अब पीयूष परेशान, ये गुरिल्ला मार्केटिंग कि अब जाने तो दूंगा नहीं, क्या करूं। पीयूष को लगा भाई ये फोटो से तो मान जाएगी, उससे भी नहीं मानी। लास्ट में जब ये दाव भी उल्टा पड़ गया तो पीयूष कहते कोई बात नहीं, फोटो शूट भी मत कराओ आप, आप एक काम करो, आपके पास कुछ पुरानी फोटो पड़ी है मध्य प्रदेश की अलग अलग जगह की, वो कोई पुरानी फोटो पड़ी हो, कहती है लेकिन वो उनके कलर अच्छे नहीं है, दाग धब्बे लगे हुए हैं, डॉट पड़े हुए हैं उस पर, पुरानी सी फोटो है, ले करके निकाल करके अलमारी से फड़ फड़ ए मिट्टी निकली इतनी सारी, और इतनी मिट्टी निकलते हुए अब पीयूष भी <laughs> खाते वहाँ पे पकड़ के फोटो देके यार इसका क्या करेंगे भाई, इसका तो कुछ हो ही नहीं सकता, इन फोटो से कौन सी ऐड बन जाएगी। तो लेकिन ये क्या है भाई, देखो अगर क्लाइंट को कन्विंस करना है, हाँ, तो पहले खुद कन्विंस होना पड़ेगा, तभी क्लाइंट कन्विंस होगा और उसके बाद उसका कस्टमर कन्विंस होगा। तो ये सोचने लगे कि भाई करता हूँ कुछ इसके साथ में। अब ये दिन रात सोचें, हाँ, अब शावर ले रहे हैं, वो दिमाग में चल रहा है मध्य प्रदेश की ऐड कैसे बनाऊँ, टूरिज्म की कैसे बनाऊँ, कैसे बनाऊँ। इन्होंने कहा यार इतनी बेकार फोटो, इतनी बेकार फोटो को मुझे जस्टिफाई करना है, कैसे जस्टिफाई करता हूँ, मैं बेकार स्टाइल में ऐड बनाता हूँ जो कि बहुत अच्छी लगे म्यूजिक के साथ में। हाँ जी, सौ से ज़्यादा आइडिया रिजेक्ट कर दिए। 2006 में कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी भी नहीं थी कि फोटो की क्वालिटी अच्छी कर दे। अब गुरिल्ला मार्केटिंग कैसे है जी, बिना पैसा लगाए कैसे काम किया, ये वो स्ट्रैटेजी है जिसमें आप क्रिएटिविटी को प्रमोट करते हो अनकन्वेंशनल तरीके से बिना बजट लगाए, जिससे कस्टमर का अटेंशन आ जाए, समझो गुरिल्ला मार्केटिंग, जिससे एक पावरफुल मेमोरी बन जाए, समझो गुरिल्ला मार्केटिंग, जिसको आप अनयूजुअल तरीके से डिस्प्ले करो और बड़े कम बजट में कर दो। उन्होंने सोचा कि भैया ऐसा करता हूँ, पुराने ज़माने में बायोस्कोप हुआ करता था, मैं बायोस्कोप को लेकर के आता हूँ वीडियो में, और बायोस्कोप में ऐसे करके झांका करते थे पहले, हैं जी, याद है गांव के अंदर ऐसा होता था, झांकते थे ऐसे। अब आजकल तो मिले बिल्कुल नए नए लड़के देखते हैं वीडियो पर, पर अब उस समय की बात कर रहा हूँ, एटीज़ नाइन्टीज़ के, तो बायोस्कोप के आगे वो पुरानी फोटो भी जस्टिफाई हो गई। यार उसमें तो फोटो गंदी लगेगी ना, देखने में कहाँ अच्छी लगेगी, लेकिन साथ में म्यूजिक बड़ा अच्छा डाल दिया और वो उसके अंदर एक नॉस्टैल्जिया की फीलिंग आ गई।
हाँ जी, कहाँ क्या जगह है और क्या चीज जिंगल डाल दिया, और सारे टॉप टूरिज्म को जितने हॉट स्पॉट थे सबसे बढ़िया वाले वो सारे उन्होंने डाल दिए। कम्युनिकेट कैसे किया, ये ऑब्जर्वेशन है उनका। और ऐसे सोच करके कि जी हिंदुस्तान का दिल देखो, अब हिंदुस्तान का दिल देखो, उसमें एक कविता सी बना दी उन्होंने और इस ऐड ने हिंदुस्तान का दिल जीत लिया, इस ऐड ने गेम ही चेंज कर दिया।
देखो ताड़ देखो आंखें फाड़ फाड़ देखो शेर की दहाड़ देखो अंडू का महल देखो जंगल की हलचल देखो में झील देखो बहता पानी झिलमिल देखो धर्मों की महफिल देखो हिंदुस्तान का दिल देखो दिल देखो दिल देखो।
और फिर क्या था, मिनिस्टर से लेकर के इंडिया की हर ऑडियंस उस ऐड से इतना प्यार हो गया। एमपी टूरिज्म ने बाद में जितने क्रिएटिव एड थे सारे ogilvy को दे दिए। और ये एड जो बिना पैसे के लिए बनाई थी, बिना पैसे लिए बनाई, कान्स में, कान्स फेस्टिवल में इसको अवार्ड मिला। इतना सक्सेसफुल था कि एमपी गवर्नमेंट ने पिछले 18 साल से आज तक सारे ऐड ogilvy को ही दिए और Piyush Pandey बना रहे हैं। उस समय 74 लाख टूरिस्ट आते थे और आज 11 करोड़ आ रहे हैं, 15 गुना बढ़ा दिया इन्होंने। वो म्यूजिक जिंगल वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिंगल क्या होता है? जिंगल एक ऐसा साउंड ब्रांड है, एक ऐसा म्यूजिकल सिग्नेचर है, जैसे मैंने बोला ना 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 ना, म्यूजिकल सिग्नेचर है, पता चल गया एयरटेल है। एक म्यूजिकल ऑटोग्राफ है आपके लिए। एक ना वो कान खजूरा है, कीड़ा है कान के अंदर, वो कान खजूरा घुस जाता है अंदर, आदमी भूल नहीं पाता है। हाँ, हेमा रेखा जया और सुषमा सबकी पसंद निरमा, अब यह म्यूजिक है। हाँ? आया नया उजाला चार बूंदों वाला, टिप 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 टिप, सबको याद है। अब जितने आदमी लोग हैं उनको भी याद है। जो उजाला से आदमी कपड़े नहीं धोता है पर याद रह जाता है। क्यों? रिकॉल वैल्यू है, ब्रांड की लॉयल्टी है, बहुत अटेंशन ग्रैबिंग होता है, क्योंकि म्यूजिक जो है ना बहुत प्लेजेंट एक्सपीरियंस देता है, इसीलिए ये म्यूजिक को अपनी इमेजिनेशन के अंदर जरूर डालते थे। आगे चलते हैं, फास्ट फॉरवर्ड आठवीं स्ट्रैटेजी। ये जो स्ट्रैटेजी है ये है पर्सनलाइज्ड मार्केटिंग। पर्सनलाइज्ड मार्केटिंग मतलब किसी व्यक्ति को इतना पर्सनलाइज कैसे फील कराऊं। Observation is the key. Brand का वो मैसेज जो सीधा उस स्पेसिफिक कस्टमर के, उसके इंटरेस्ट में, उसके डेमोग्राफिक में, उसके बाइंग बिहेवियर में घुस जाए। तो Piyush Pandey का मानना है हर चीज गूगल पे नहीं मिलती है भाई। वो मानते हैं आसपास से आप सीख सकते हो। मैंने बोला ना observation is the key, personalise marketing. आसपास से जितना सीख सकते हो गूगल नहीं सिखा सकता। गूगल में जो सर्च करोगे वही मिलेगा, उससे अलावा कुछ नहीं मिलेगा। गूगल में आप सर्च करो शराब पीने के फायदे बता देगा, गूगल में पूछो शराब पीने के नुकसान बता देगा, गूगल में पूछो जिम जाने के फायदे बता देगा, जिम, जिम जाने के नुकसान वो भी बता देगा। गूगल पे जो सर्च करो वो मिलेगा, उसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा। पर आसपास की जो सराउंडिंग साउंड है उसमें इंफॉर्मेशन के अलावा आपको ओपिनियन मिलेंगे, एनेक्डोट मिलेंगे, इंसाइट मिलेगी, history मिलेगा, इतिहास मिलेगा। तो कहानी ऐसी है कि एक बार की बात है, अमिताभ बच्चन साहब का जन्मदिन था। अमिताभ बच्चन साहब के साथ ये पोलियो एड कैंपेन पहले कर चुके थे और पीयूष को भी अमिताभ बच्चन साहब के जन्मदिन पे इन्विटेशन आ गया। अब इंडस्ट्री के बड़े-बड़े फिल्म स्टार पहुंचने वाले हैं, बड़े-बड़े बिजनेसमैन बड़ी-बड़ी गाड़ियों से उतरेंगे और सीधा बच्चन साहब के घर जाएंगे, हजारों लाखों के गिफ्ट लेकर के जाएंगे, महंगी महंगी घड़ियां, परफ्यूम, क्या क्या नहीं साथ में लेकर जाएंगे। पीयूष ने सोचा भाई मेरे पास इतने पैसे हैं नहीं और सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को मैं दूंगा भी क्या, और दूंगा भी तो आजकल तो अपनी वाइफ और मदर को कुछ देना पड़ जाए उसी में इतनी टेंशन हो जाती है। अब गूगल अमेजॉन सब छान मारते हैं अपन, अब क्या करूं, आर्चीज पर जाऊं, क्या लेकर के आऊं, ग्रीटिंग कार्ड लेकर के आऊं। लेकिन पीयूष ने ऐसा कुछ नहीं किया। उसने अपने सराउंडिंग साउंड ऑब्जर्वेशन, मैंने बोला ना ये गेम चेंजर है, ऑब्जर्वेशन। देखते हैं कि यार कस्टमर कर क्या रहा है, उनका कस्टमर या अमिताभ बच्चन है। अमिताभ बच्चन क्या करते थे, तो पूरा फ्लैशबैक में गए, उन्होंने ऑब्जर्व किया, बाकी लोग इग्नोर करते थे छोटी छोटी चीज़ें। इन्होंने क्या देखा कि यार अमिताभ बच्चन जब भी सेट पे आते हैं रोज अपने लंच में भरवा भिंडी जरूर साथ में लेके आते हैं, बड़ा चाव से खाते थे भिंडी।
और डेली भिंडी एक चीज़ थी जो डेली रिपीट होती थी, साथ में बाकी चीज़ें चलेंगी लेकिन भिंडी डेली। और ये ये ऑब्जर्व करने में तेज। एक चीज़ देख लें, फोटोग्राफिक मेमोरी, भूले नहीं इस बात को, उनको आइडिया आया करोड़ों का गिफ्ट देने से अच्छा क्या है, मैं बीस रुपये किलो भिंडी ले जाता हूँ, उसको बना लेता हूँ और बना करके, अब इनको आता नहीं था लेकिन फिर भी इन्होंने माँ का याद किया कि उन माँ को भी ऑब्जर्व किया, भिंडी में कितना मसाला डालना है, कैसे करना है, क्या करना है, और वो सब कुछ उन्होंने उसी तरीके से कैसे धुलेगी, कैसे कटेगी, कितना तेल पड़ेगा, कितनी आँच पे पकेगी, और स्टफिंग क्या में क्या क्या रहेगा उसके अंदर, कब गैस बंद करनी है, खड़े होकर बढ़िया सी भिंडी तैयार करी और स्टफ भिंडी बनाई और अमिताभ बच्चन के लिए लेकर के गए। अब सोचा यार बच्चन साहब टाइम तो देंगे नहीं वहाँ पे, वहाँ सैकड़ों लोग महंगे महंगे गिफ्ट लेकर के लाइन में खड़े हुए हैं। जब पीयूष जी मिले बच्चन साहब से तो बोले देखिए गिफ्ट तो मैं कुछ भी ला सकता था, पर आपको मैं देखता था रोज़ आप भिंडी खाते हैं और भिंडी आपको बहुत पसंद है, मैं अपने हाथों से भिंडी बना के लाया हूँ। वो बच्चन साहब ने पार्टी वहीं रोक दी, वहीं बैठ गए। इतना खाने का बड़ा मेन्यू था, उस मेन्यू में भी भिंडी थी, <laughs> वो उन्हें कुछ पसंद नहीं आया। मेन्यू में हर तरह के खाने का आइटम था। वो बैठ करके वही कुर्सी पे लेके रोटी आराम से भिंडी खाने लगे। बच्चन साहब बोले, और आंख बंद करके, ऐसे आंख बंद करके खाए एक, और आंख ही ना खोले उसके, और फिर जब आंख तब खोले जब गराई उठानी हो, और फिर मुंह में डाले और फिर खाएं और आंख ही ना खोले, और जब आंख खोले तो देखे पीयूष जी की तरफ और इतना खुश हुए। और वो दिन था और आज का दिन है, उतने भावुक हो गए। वो कहते हैं ये मेरी ज़िंदगी का बेस्ट गिफ्ट था। उस दिन के बाद अमिताभ पीयूष के ऐसे दोस्त बन गए, ऐसे दोस्त बन गए, इतने बढ़िया दोस्त बन गए। तो ogilvy के साथ में जब वो गुजरात टूरिज्म का ऐड कर रहे थे या Cadbury का ऐड कर रहे थे, तो बच्चन साहब की एक ही डिमांड होती थी कि शूट पे पीयूष नहीं होंगे तो शूट नहीं करूंगा, और अगर पीयूष होंगे तो बिना पैसे के भी शूट कर दूंगा। ये से बोलते हैं पर्सनलाइज्ड मार्केटिंग, जो ऑब्जर्वेशन से आती है कि अब ब्रांड जो है ना आपका, आपको रिकॉग्नाइज करेगा, आपको कस्टमर रिकॉग्नाइज करेगा, आपके साथ लॉयल बन जाएगा। और बच्चन साहब ने एक क्रिटिकल टाइम पे भी पीयूष जी की बहुत मदद करी है। वो मैं आपको अगली स्ट्रैटेजी में समझाता हूँ कैसे किया। स्ट्रैटेजी नंबर नाइन वो है कन्विक्शन बिफोर कम्युनिकेशन। आपको अगर अपने ब्रांड में कन्विक्शन नहीं, आप कम्युनिकेट कर ही नहीं पाओगे। ये किस्सा था दो हज़ार तीन का। अब वो भिंडी इनके हाथ की खा चुके थे, और किस्सा क्या था कि Cadbury पहुंचा Piyush pandey के पास में, ogilvy के पास में। महाराष्ट्र में दिवाली से ठीक पहले Cadbury की चॉकलेट में कीड़े मिल गए, और कीड़े मिले और छोटे-छोटे बच्चे चॉकलेट खाते थे, और दिवाली का सीज़न आने वाला है, आने वाला है, आने वाला है, चॉकलेट बिकने वाली थी, पीक सीज़न पे जाने वाले थे, लोगों ने बायकॉट करना शुरू कर दिया। Cadbury हाय हाय, Cadbury हाय हाय, मुर्दाबाद, झंडे लगा दिए, सब कर दिया, Cadbury हाय हाय, विदेशी कंपनी बाहर निकालो, भगाओ, बहुत परेशानी हो गई। पैंतीस परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर गिर गया। Cadbury इतने crisis के अंदर जब Piyush pandey के पास आई, अब पीयूष जानते थे अमिताभ बच्चन एक क्रेडिबल और बहुत ट्रस्टवर्दी चेहरा है, और तब तक उनका कौन बनेगा करोड़पति बहुत सक्सेसफुल हो चुका था, और बच्चन साहब का बहुत नाम था, उनकी बड़ी इक्विटी थी, और सोचे कि मैं ऐसा करता हूँ, अब बच्चन साहब से दोस्ती, उनसे चल के रिक्वेस्ट करता हूँ। उन्होंने बच्चन साहब को बोला आप ऐड करो। बच्चन साहब ने सुना, सारी बात सुनी, और वो जान रहे थे कि कीड़े निकले हैं चॉकलेट में। एक सवाल किया, क्या ये ऐड करने के बाद मैं चैन की नींद सो पाऊंगा?
और Piyush Pandey ऐसे इंटेग्रिटी वाले आदमी जो ना दारू पिए, ना सिगरेट पिए, ना किसी हार्मफुल चीज़ की कभी ऐड करे, किसी हार्मफुल चीज़ की कभी ऐड नहीं करते, हाई इंटेग्रिटी। वो खुद भी घबरा गए कि यार चैन की नींद तो फिर मैं भी नहीं सो पाऊंगा, बात तो ठीक है। तो पीयूष बोले एक काम करते हैं, ऐड वैड छोड़ते हैं, हम क्या करते हैं कि फैक्ट्री चलते हैं और फैक्ट्री में चल के पहले खुद ही जाकर के जांच करते हैं, अगर कोई गड़बड़ होगी तो मैं भी ऐड नहीं करूंगा, आपके साथ भी नहीं, किसी के साथ भी ऐड नहीं करूंगा। दोनों निकल के फैक्ट्री चले गए। और Piyush Pandey ने क्या किया जी, कैमरा साथ में चला दिया। अब वहां जाकर के फैक्ट्री के अंदर ये देखें टैम्पर प्रूफ डबल पैकेजिंग हो रही है, फूड ग्रेड मटेरियल चेक करें, होलोग्राफिक सेल्स सील्स चेक करें, वाटर मार्क चेक करें, पैकेजिंग को चेक करें, कैसे बन रही है, कैसे निकल रही है, वो सब चेक करें। ट्रांसपेरेंट तरीके से जो हो रहा था उसको शूट कर दिया, कोई स्क्रिप्ट नहीं बनाई। वो जो देखने गए, चेक करने गए, उसको उसी को स्क्रिप्ट बना दिया।
और मुझे अपनी इंटरनेशनल टेक्नोलॉजी, अपने कड़े क्वालिटी कंट्रोल्स और डबल प्रोटेक्शन पैकेजिंग दिखाई।
और वो उसमें क्या हुआ, उससे फायदा ये हुआ कि दोनों को ट्रस्ट रीगेन हुआ, उनके इमोशंस दिखने लगे। और बच्चन साहब ने वहीं एक चॉकलेट चॉकलेट खोली और खुद खा करके देखी, वो आ गया शूट के अंदर। अब ऐड में बच्चन साहब को कोई स्क्रिप्ट नहीं दी गई, बस इसी कहानी को ऐड के अंदर दिखाया गया। और ये है कन्विक्शन, और कन्विक्शन से आता है कम्युनिकेशन। फैक्ट्री मसल में क्या हुआ, वो कहानी जब सुना दी, पीयूष हमेशा कहते रहे सिंपल कम्युनिकेशन ना लोगों के दिल को छू जाएगा, ज़्यादा जैजी नौटंकी नहीं चाहिए अपने को, बहुत घुमा फिरा के नहीं, सिंपल स्क्रिप्ट लोगों के दिल को छू जाएगी। Cadbury ने ना सिर्फ अपने लॉसेज रिकवर कर लिए पूरे, एक ही साल के अंदर रेवेन्यू भी उनका पंद्रह परसेंट उल्टा बढ़ गया। और बच्चन साहब ने क्या बोला, अब आजकल मैं बड़ी चैन की नींद सोता हूँ।
आजकल मैं बड़ी चैन की नींद सो रहा हूं।
अब आपकी फेवरेट Cadbury डेयरी मिल्क नए प्योरिटी सील्ड पैक में।
strategy नंबर टेन पे चलते हैं, इमोशन इन इमोशनलेस ऑब्जेक्ट। अगर इमोशनलेस ऑब्जेक्ट भी बेचना है, उसके अंदर भी अगर मैं इमोशन ढूंढ के लाऊं तभी बेच पाऊंगा, नहीं तो नहीं बेच पाऊंगा। इमोशन से मैं इन्फ्लुएंस कर सकता हूं। इमोशन एक ऐसी चीज है, हर बाइंग डिसीजन इमोशनली लिया जाता है और उसको रैशनलाइज बाद में किया जाता है, लेकिन इमोशन के कारण आदमी खरीदता है। अब पिडिलाइट ने एक बार ब्रीफ दिया कि भाई अब फेविकॉल की साठवीं एनिवर्सरी है, ऐसी एक ऐड चाहिए जिसको लोग सालों तक ना भूल पाए। फेविकॉल साठ साल से बेचा जा रहा है, ये पूरी साठ साल की जर्नी को मैं कैसे बता दूं, समझ में नहीं आ रहा है। कोई ऐसी ऐड बनाओ भाई Piyush Pandey जी। अब पीयूष सोचे यार ये क्या ब्रीफ मिल गया मेरे को, है जी क्या करें। अब वो क्या है, मैं बताया ना, ऑब्जर्वेशन का गेम है सारा का सारा। इमेजिनेशन ऑब्जर्वेशन कहाँ से आएगा, कस्टमर की एस्पिरेशन से, कस्टमर क्या चाहता है। अब पीयूष सोफे पे बैठे बैठे सोचते रहे, समझ नहीं आ रहा था। और माँ बाप की उनकी आपस में बहस चल रही थी घर में, जयपुर में थे उस समय, बहस चल रही। अब क्योंकि माँ पिताजी बोल रहे थे भाई सोफा बेच दो, पुराना हो गया है, सोफा बेच देते हैं इसको, नया सोफा लेकर। माँ कहे ना कुछ भी हो जाए, सोफा मैं लेकर के आई थी अपने मायके से, ये नहीं जाएगा कहीं। उन्होंने देखा कि औरतों के लिए ना फर्नीचर फर्नीचर नहीं है, एक इमोशन है, एक नॉस्टैल्जिया है। यार कब हमारे मेरा पहला सोफा था, है जी वो फीलिंग। तो नहीं याद आया, जिस सोफे पे बैठे हैं वो सोफा टाइम कीपर की तरह है। जयपुर के पुराने घर में दादी जी का सोफा हुआ करता था, पिताजी उन्नीस सौ छियालीस में लेकर के आए थे जब लखनऊ शिफ्ट हुए। बाद में वो सोफा माँ का सोफा बन गया, माँ के सोफे के बाद अब वो हमारा सोफा बन गया, हमारे सोफे के बाद हमारे बच्चों का सोफा बन जाएगा। वो सोफे के साथ बचपन, स्कूल, शादी सब कुछ देख लिया उन्होंने। और सोफा देखते देखते पीयूष जी को एक आइडिया आया, यार ऐसी इमोशनल मार्केटिंग करते हैं, ऑडियंस को समझते हैं, ऑडियंस क्या करती है इसमें। पुराने ज़माने में घरों में क्या होता था, अब ना दिखने वाली चीज़ को मुझे दिखाना है, इमोशनलेस चीज़ को मुझे दिखाना है।
तो एक ऐसी कंपेलिंग स्टोरी बनाता हूँ जिससे मेरी कम्युनिटी अट्रैक्ट हो जाए और साथ में म्यूजिक बड़ा अच्छा डालता हूँ। जज्बात से बनेगी बात, पहले कस्टमर को फील करो उसके बाद डील करो। तो वो जो है ना expression of deep emotional sincerity के साथ बनाऊँ मैं। तो मन में बुदबुदाया, हम्म, शर्माइन का सोफा, मिसराइन का सोफा। शर्माइन कौन है? शर्मा जी का। हाँ, मिसराइन कौन है? शर्मा जी की बहन। तो जो शर्मा की दुल्हन जो ब्याह के आई, संग टू सीटर सोफा ले आई। हाँ, पड़ गए वो नाम शर्माइन का सोफा। सारे गांव वाले देखे, अरे शर्माइन का सोफा, हाय रे शर्माइन का सोफा। अब शर्मा जी का सोफा था शर्माइन। अब शर्माइन की बहन का ब्याह कराइन, अब सोफा पर नया कपड़ा चढ़ाइन, बन गए हो मिसराइन का सोफा। ओ हो मिसराइन का सोफा, हाँ जी मिसराइन का सोफा। अब मिसराइन के बाद उसने फिर कपड़ा चढ़ाया परिवार में, सोफा और आगे निकल गया, नया कपड़ा चढ़ा, अब बंगालन का सोफा, हाँ जी। अब फिर उसके बाद अगली शादी हुई कलेक्टर के परिवार में, हाँ कलेक्टराइन का सोफा, हाँ जी कलेक्टराइन का सोफा। उन्होंने जनरेशन दिखा दी, वही सोफे पर नया कपड़ा चढ़ा रहे हैं और लास्ट में दिखाया वो सोफा चला क्यों इतना, क्योंकि इसमें फेविकॉल से जोड़ रखा था सोफे को।
कोई ब्याह कराए या ना कराए, हाय, पर सोफा बनाए तो दिल से बनाए।
अब फर्नीचर में फीलिंग निकाल दी। फर्नीचर क्या है, उसके अंदर कोई फीलिंग थोड़ी है। जिस सोफे पे हम बैठते हैं उठ के चले जाते हैं। इनफैक्ट कई बार लोग बुरा भला भी बोलना हो किसी को, हुँ? क्या समझ रखा है तुमने मुझे, फर्नीचर समझ रखा है मुझको, है? अब मतलब आप एक जिस चीज में कोई भाव नहीं है, भाव का अभाव है, उस भाव के अभाव में भी बड़ा भाव बना दिया। साठ साल की पूरी वो कहानी ऐसे बता दी, इतना फेमस ऐड बनाया लोग भूल नहीं पाए। और ये फेविकॉल की ऐड टीवी पे, रेडियो पे, ओटीटी पे आज तक की सबसे ज़्यादा लंबी चलने वाली ऐड रही है। हम्म, चलते हैं ग्यारहवीं स्ट्रैटेजी, आखिरी strategy, clear call to action. Clear call to action होता है कि आपकी बातों के अंदर आप बताओ मत, लेकिन कॉल टू एक्शन दे दो। बताओ मत लेकिन कॉल टू एक्शन भी दे दो साथ में, बिना बताए दे दो, पता भी ना चले सामने वाले को, लेकिन आपने उसको इंस्ट्रक्शन दे दिया हिडन कमांड की तरह। हाँ, पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। तो कह रहे हैं यार देखो ये मुझे ज़बरदस्ती नहीं बेच रहा है, ये कह रहा है पहले इस्तेमाल कर लो बाद में करना विश्वास। तो ठीक है फिर कर लेते हैं इस्तेमाल, जब विश्वास बाद में करना है, मेरा क्या जा रहा है, इस्तेमाल ही तो करना है। तो आपने बातों बातों में बिना बताए उसको एक हिडन कमांड दे दिया। आप जैसे ना हिडन कमांड क्या होते हैं, आप, आप किसी वेबसाइट पे भी जाते हो ना, join us now, pay now, watch now, sign out, register now, donate, claim, commit now, order now, है ना, reserve now, subscribe now, give support, add to cart, refer now, ये सब क्या है, ज्वाइन अस नाउ, ये सब कॉल टू एक्शन होते हैं, लेकिन ये डायरेक्ट है। इन्होंने क्या किया, इनको ये तीन मंत्री मिले उस समय, एक मिले इनको पीयूष गोयल जी, दूसरे मिले इनको सुषमा स्वराज और अरुण जेटली। अरुण जेटली जी ने इनको ब्रीफ दिया, 2014 इलेक्शन आने वाले थे, तो उन्होंने कहा कि भाई हमने ना सारे चार्ट चेक कर लिए हैं, बीजेपी का ग्राफ काफी ऊपर जा रहा है लेकिन मोदी जी का ग्राफ उससे भी ऊपर जा रहा है। अब ऐसा क्या करें, हम क्या बनाएं ऐसा कैंपेन कि हम लोग मोदी जी का ग्राफ ऊपर जा रहा है तो उसको लेवरेज करें। ये कहते ठीक है कोई बात नहीं। हा? इन्होंने क्या किया, कैंपेन को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया। इक्यावन दिन का कैंपेन, इलेक्शन आने में वोट करने में इक्यावन दिन, सत्रह सत्रह सत्रह। पहला कैंपेन क्या किया, बोला पहला कैंपेन ऐसा करते हैं, एक हिडन कमांड देते हैं, जनता माफ नहीं करेगी।
गैस का दाम बढ़ाने वालों जनता माफ नहीं करे, पेट्रोल का दाम बढ़ाने वालों जनता माफ नहीं, लोगों को भी लगने लग गया बिल्कुल माफ नहीं करना, बिल्कुल माफ। वो एंगर, वो डाउट, वो डिस्टर्बेंस क्रिएट कर दी उस कैंपेन ने।
महंगाई को लगातार बढ़ाने वालों जनता माफ नहीं करेगी।
वो सत्रह दिन चलने के बाद में जब पिछली सरकार के साथ मोह भंग किया इन्होंने, तो अगला सत्रह दिन नया कैंपेन चला दिया। है जी, कैंपेन क्या है? अच्छे दिन आने वाले, अच्छे दिन आने वाले हैं। अब ऑटो वाले ऑटो वाले से बात कर रहा है, है जी, अरे अच्छे दिन आने वाले हैं, घर में परिवार में कोई दिक्कत चले, अच्छे दिन आने वाले हैं, अच्छे दिन आने वाले हैं।
अच्छे दिन आने वाले हैं। हाँ सही सुना है, मोदी जी को जिताएंगे, भाजपा को बहुमत दिलाएंगे, तभी तो अच्छे दिन आएंगे।
मतलब कोई बच्चा भी सड़क पर गिर जाए, उसको चोट लग जाए तो माँ भी उसको कहती है बेटा उठ जा उठ जा, कोई बात नहीं, अच्छे दिन आने वाले हैं। इतना कैंपेन चला, इतना कैंपेन चला,
अच्छे दिन आने वाले हैं, ओ अच्छे दिन आने वाले हैं।
ये हिडन कमांड। और आखिरी सत्रह दिन, अब की बार मोदी सरकार, अब की बार मोदी सरकार, अब की बार मोदी सरकार।
अब की बार मोदी सरकार।
हाँ जी, कोई भी पूछे क्या क्या कर रहे हो, किसको वोट दे रहे हो, वही अब की बार मोदी सरकार, दिमाग में घुसा दिया वो कॉल टू एक्शन। तो इनकी एड्स के अंदर म्यूजिक होता है और कॉल टू एक्शन होता है, और जो कम्युनिकेशन है वो ऑब्जर्वेशन से होता है। क्रिएटिविटी और स्ट्रैटेजी, इसका जो कॉम्बो है ना, वो जिसने क्रिएट कर लिया वो गेम चेंज कर लेता है, वो भीड़ में भी अपना बेंचमार्क बना सकता है। टाइकून्स ऑफ इंडिया यही सीरीज है। आज मैं थोड़ा अलग प्रकार का एपिसोड बनाया कि आपको मार्केटिंग और Advertising को सिखाएं और ऐसे व्यक्ति के साथ बताएं। देखिए ये टाइकून्स ऑफ इंडिया, ये वही बेंचमार्क है, ये क्लटर नहीं है, ये क्लैरिटी है, ये ड्रामा नहीं है, ये डेप्थ है, ये डेप्थ इन strategy है। और उसको कहानी की तरह मैं सुनाने की कोशिश करता हूं। बेटर से बेस्ट लाना यही मेरा मोटिव है। आ, इस मोटिव को सपोर्ट करते रहिए, अपने कॉमेंट्स करते रहिए। हो सके तो वर्ल्ड के नंबर वन entrepreneur चैनल को इसलिए सब्सक्राइब करिए कि आपसे टाइकून्स ऑफ इंडिया का वीडियो ना छूट जाए। हर संडे सुबह आठ बजे बावन हफ्ते बावन के स्टडीज दूंगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सबका हृदय की गहराई से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।